नमस्कार दोस्तों सेरेसी टेक्नलोजीज में आपका स्वागत है और मैं है दिलिप नमगार यह है मेरा गेम फार क्राइटू इसको मैं लॉंच करता हूँ प्रॉब्लम आपको सामने दिख रही है यह जो स्क्रीन है आपकी वो पूरे डेस्टॉप पे नहीं आ रही है और साइड से आप इसको स्ट्रेश भी नहीं कर सकते हैं पूरे डेस्टॉप पे गेम मैक्सिमाइज हो सके विंडो यह सब चीज़े करने के लिए क्या सेटिंग में आपको एक छोटी सी बताता हूं यह प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी करना क्या है आपको इसके लिए विंडोई दबाईए डॉक्यमेंट्स नाम का एक फोल्डर होता है आपको जैसे अपन खोलेंगे डॉक्यमेंट्स फोल्डर को कोई भी एक्ट्रा अपने ऑप्रेटिंग सिस्टम के अलावा हमने जो सॉफ्ट्वेर डाउनलूड कर रखें उनके यहां पर फोल्डर बन जाते हैं उनकी फाइल व अलग-अलग बनी हुए है ना सभी की, तो ये my games पे जाना है आपको, my games में जिसे कि मैंने बताया आपको game का folder मिलेगा, देखे मिल गए आपको far cry to, इस पे क्लिक कर दीजिए, यहाँ पे आपको एक file मिलेगी, gamer profile करके, जो programming से लोग सम्मंदित हैं, उन्हें तो समझ आजाएगा, जो लोग non-technical हैं, उनको समझ नहीं आएगा, इस XML file के अंदर हमें थोड़ी सी setting change करनी है, तो अगर आप इस पे double click कर दोगे, ऐसे आपकी ये browser पे file खोल जाएगी, जो XML file थी, पर हमें तो edit करना है, तो हम इस file को क् click करेंगे, और इसको open with में notepad पे, यानि notepad पे खोल लेंगे, इसको हम file को, जिससे के हम edit कर पाएं, और save कर पाएं, ये है file, अब इसके अंदर हमें वो settings screen वाली अपनी ठूणनी है, ये दिखे, कितना simple जो मैं बता रहा था, आपको XML file कैसी होती है, simple, ये element है अपना root element, औ और इसके अंदर ये दूसरे elements है, ये sound profile हो गया, render profile हो गया, network profile हो गया, game profile हो गया, इस सारी settings है आपे हैं, जगर आप इसको समझोगे न, ये elements है, और इन elements के अंदर ये attribute है, music enabled एक attribute है, और ये एक element है, और ये 0 है, वो इस attribute की value है, जिन लोगो HTML आता है, वो भी इस बात को और force wide screen करके, ये ही हमें settings करनी है, आप अगर ऐसी ना ढूंड सकते हों, तो इसमें आप, जैसे आप control F करेंगे, ये find की window आपके सामने आ जाएगी, और इस window में आपको यहाँ पे full screen, जैसे हमें screen के बारे में ढूंड रहे हैं, तो हमें आपे full लिख दीजी आप, और जैसे आप find next पे click करेंगे, अब ये देखिए क्या करा है, cannot find full, क्यों ऐसा क्यों है, क्योंकि देखिए हमने direction का चूज कर रखा है, हमें इसका direction अप पूरा, जैसे notepad में आप search करते हो, तो आपको direction का बहुत ध्यान रखना है, तो मैं इस direction को up कर देता हूँ, पूरा उपर से नी आपको दिख रहा है full screen, यह है हमारा attribute और इसकी value 0 है, 0 का मतलब false होता है, true का मतलब one होता है, 0 का मतलब false हो गया, यानि full screen नहीं होगा, तो इसको आप one कर दीजी है, अब full screen होगा, यानि true हो गया, full screen allow कर दिया, हमने true कर दिया, maximize भी अगर आप करना चाहते है, तो इसको भी allow कर दें, तो यह maximize भी होने लग जाएगे window, force wide screen आप रखना चाहते है, screen को wide करना चाहते है, तो भी आप इसको one कर देते हो, आपकी screen full wide हो जाएगी, ऐसी चीजे है, आप इनके नामों से adjust करके अपनी settings बहुत सारी चीजों की बदल सकते हो, तो हमारी इस screen की problem थी, जो इस तर इस game को, और reload करते हैं हमें, तो दोस्तों देखिए, यह है हमारा game, full screen पे complete कोई problem नहीं, जैसे कि मैंने XML का आपको बदाया है, अगर आप लोग कोई भी programming से related videos देखना चाहते हैं, जो भी आप videos वगरा देखना चाहते हैं, तो playlist मेरी देख लें, बहुत अच्छी अच्छी playlist हैं, programming से related videos हैं, वो देख सकते हैं, और video बंद करने से पहले, subscribe ज़रूर करते हैं, thank you for watching guys, see you, bye bye, मिलते हैं next video में.